CTET स्पेशल यानी शिक्षक भर्ती का पेपर आपका बहुत पास में है, सारी कक्षाएं आपकी स्टार्ट हैं, लेकिन यूपीटेट की अगर बात करें या फिर अन्य स्टेट की लेवल की बात करें, ctet का पेपर दो तीन दिन बचा हुआ है, ख़त्म कर लेते हैं, तुरंत आपका वहाँ पर क्लास स्टार्ट हो जाएगा, बेहतर तैयारी होगी, ठीक है ना। फास्टली हम क्या होता है ctet में अगर आपने pedagogy पे कवर कर लिया तो बिंदास आप पेपर दीजिएगा। हिंदी में भी बहुत क्वेश्चंस कठिन आते हैं, आप क्या समझते हो व्याकरण आएगा, अंतःस्था व्यंजन पूछेगा, क्या स्वर व्यंजन पूछेगा? नहीं सर, आपको खुद ही पता चल जाएगा, ये पेपर मैं सॉल्व करा रहा हूँ। देखिएगा, सभी बहन सभी भाइयों का स्वागत है। हर स्टेट की बहन हर स्टेट का भाई हमारे लिए यहाँ पर एक संयुक्त परिवार है और परिवार को हमेशा साथ लेकर चला जाता है। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा हमारे हृदय से जुड़ने के लिए। आपके माता पिता को मेरा जय हिंद, वंदे मातरम। पहला क्वेश्चन देखिएगा, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आपको ये भ्रमित नहीं होना है कि हमारे क्वेश्चंस व्याकरण संबंधी आते हैं, एक दो क्वेश्चंस भी डाल देगा कोई बात नहीं, पैसेज भी पैसेज आएगा, ठीक है ना, लेकिन हम क्वेश्चन करेंगे केवल pedagogy के। पाठ में दिए गए चित्रों का क्या उद्देश्य होता है? छोटे बच्चों की किताबें होती हैं जिनको आप पढ़ाएंगे जाके, कोई भी बहन शिक्षिका बनेगी, कोई भी भाई यहाँ पर शिक्षक बनेगा, तो उनमें जो किताबें आप पढ़ाएंगे बच्चों को, उनमें आप देखते हो चित्र बने होते हैं, अपन लोग ने पढ़ी हैं जो बचपन में, वो क्या मतलब होता है उसका, ये पूछ रहा है। चित्र अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायता करते हैं, चित्रों से पाठ्य पुस्तक आकर्षक बनती हैं, चित्र पाठ की शोभा बढ़ाते हैं, पाठ्य पुस्तक में चित्र देने का प्रचलन है। तो यार कहीं ना कहीं सभी आंसर लग रहे हैं सही, लेकिन सबसे मोस्ट आंसर हमारा pedagogy चाहता है। पाठ्य पुस्तक में चित्र देने का प्रचलन कोई रीति रिवाज की बात नहीं कर रहा, इसलिए नहीं हो सकता। शोभा बढ़ाने की कोई बात नहीं है। पाठ्य पुस्तक आकर्षक बनती है, आकर्षक नहीं, नॉलेज इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये भी नहीं होगा, इसलिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि अमूर्त संकल्पना को समझने, जो चीज़ें हमें दिखाई नहीं दे सकती हैं, तार्किक चिंतन जिससे बच्चे में डेवलप हो सके, ठीक है ना, याद रखिएगा फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। सेकंड है कि भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल है। सबसे तेजी से इस वीडियो को खत्म करेंगे, आपको लगेगा स्टार्टिंग में थोड़ा सा स्लो है, बहुत तेजी से खत्म करेंगे। सुनना, पढ़ना, सुनना, बोलना, बोलना, लिखना, पढ़ना, लिखना। अभिव्यक्ति क्या होती है? अभिव्यक्ति वो होती है जिसे हम अपने विचारों, अभिव्यक्तियों को दूसरे के सामने प्रकट करते हैं, चाहे वो लिखित हो चाहे वो मौखिक हो। तो हमें पता है कि अगर हम बोल के करेंगे तो मौखिक रूप से करेंगे, ठीक है ना, अपने विचार की हमें दुख है, हमें प्रसन्नता है, लिखकर हम पत्र द्वारा करेंगे, मैसेज से करेंगे, व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है ना, डॉक मेल कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? थ्री इज राइट आंसर. सुनना पढ़ना नहीं होता, यहाँ से अभिव्यक्ति नहीं हो सकती, ठीक है ना, याद रखिएगा। प्राथमिक स्तर पर कौन सी भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? ऐसे क्वेश्चंस को बड़ा ध्यान में रखना है। हमसे पूछा है नॉट नहीं है, हमें वो क्वेश्चन का आंसर लगाना है जो कहीं ना कहीं बिल्कुल नकारात्मक है, वही हमारा आंसर हो जाता है। और याद रखिएगा, मैं एक ट्रिक आपको बताता हूँ, अगर क्वेश्चन में सूत्र का प्रयोग करें, बोले परिभाषा को रटाने की बात करें, कंठस्थ कराने की बात करें, ठीक है ना, या फिर पुरस्कार की बात करें, दंड की बात करें, तो वही आंसर हो जाते हैं। हम पढ़ते हैं विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना, बिल्कुल सही है, यानी ये नहीं हो सकता क्योंकि हमसे पूछा नहीं। स्पष्टता एवं आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कहना सकारात्मक आंसर है, ये नहीं हो सकता, हमसे पूछा है नहीं।
वर्णमाला को क्रम में कंठस्थ करना, देखिए कंठस्थ करना आगे यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कंठस्थ करना ही नहीं है, हमें बस समझना है क्रमबद्ध तरीके से। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, जो आपका शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फटाफट, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। आपको लास्ट में अपना स्कोर इस रूप में दर्शाना है कि हमारा दो गलत हुआ है, चार गलत हुआ है। मैं वादा करता हूं आपके क्वेश्चंस इतनी अच्छी तरीके से सही हो जाएंगे कि आप पढ़े भी नहीं होगे तब भी सही कर लोगे। देखो अभी आगे मजा आता है। उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। उपचारात्मक का मतलब क्या है समझ लो पहले, फिर आंसर करना। उपचारात्मक का मतलब होता है कि किसी बच्चे के हमने आकलित किए हैं, मूल्यांकन किया है, ठीक है ना, उसने क्या सीखा साल भर में, और उसमें क्या होता है कि उपचारात्मक शिक्षण करना है। अब उसकी समस्याओं का हमें समाधान करना है। तो उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर बिल्कुल नहीं, भाषिक नियमों के ज्ञान पर बिल्कुल नहीं, समय व अवधि पर ये तो बिल्कुल है ही नहीं। यानी समस्याओं के कारणों को सही पहचाना जाए, उसको कैसे निदान किया जाए, उसका कैसे उपचारात्मक शिक्षण किया जाए। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर्थ इज राइट आंसर. सभी बहनों का स्वागत है। याद रखिएगा आपका इंपॉर्टेंट ये है कि सिलेक्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब वीडियो देखिए, मस्ती से जाइए एग्जाम। भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है, थोड़ा सा ब्लर होगा समझना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। भाषा जो होती है उसके कौशल, ठीक है ना, क्या होते हैं कौशल, लिखना होता है, सुनना होता है, बोलना होता है, पढ़ना होता है। लेकिन आपको ये क्वेश्चन बहुत ध्यान से करना है। ये कौशल कहीं ना कहीं उनके बारे में क्या बताते हैं। भाषा कौशलों के विकास में अभ्यास की अपेक्षा भाषिक नियमों का जरूरी है। नियम की बात करें, परिभाषा की बात करें, कंठस्थ की बात करें, तुरंत काटो, नहीं हो सकता। विद्यालय में केवल पढ़ना, मैंने कहा नहीं है अगर लगा हो, या फिर कहे कि ये नहीं हो सकता, कौन सा नकारात्मक है, तो भैया यहाँ पर ये आपको आंसर मार देना है। जब पूछे कौन सा सकारात्मक है, तो ये हमारा नकारात्मक आंसर की बात कर रहा है, तो ये हमें नहीं लेना है उस टाइम। हमसे पूछा है कौन सा कथन उचित है, बेस्ट कथन बताना है। विद्यालय में केवल पढ़ना लिखना कौशल पर ही बल देना चाहिए, इसमें कंडीशन देना चाहिए, दे दी गई है बल पर ही, कौशल पर ही, यानी ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। बच्चे केवल सुनना बोलना, केवल की बात आ रही है, कंडीशन की बात कर रही है, नहीं, ठीक है ना। हमें पता है कि सुनना बोलना पढ़ना लिखना कौशल क्रम होते हैं, लेकिन हमारा आंसर क्या हो जाएगा, भाषा के चारों कौशल कैसे होते हैं, परस्पर अंतः संबंधित होते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर्थ आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में आए हैं, कोई भी बहन गई है शिक्षिका बनके या फिर जाएगी अगले साल तक, ठीक है ना, कोई भी भाई जाएगा, तो यहाँ पर क्या करेगा, आप एक शिक्षक के रूप में किस पर बात पर सबसे अधिक महत्व देंगे, बच्चों को भाषा प्रयोग से अधिक से अधिक अवसर देना, पाठ्यपुस्तक के प्रत्येक पाठ को भली बात समझना, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, भाषा को व्याकरण नियम सिखाना, मैंने कहा नियम परिभाषित करना, ये सब कुछ नहीं है, कंठस्थ करना, स्वयं शुद्ध भाषा प्रयोग करना। जब शिक्षक ही करेगा तो बच्चे क्या करेंगे, बच्चों को अवसर देना, यानी बच्चों को भाषा प्रयोग के लिए अधिक से अधिक अवसर देना, बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा उनको शामिल करना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। बहुत बढ़िया, सभी आंसर सही करें, इस क्वेश्चन का आंसर सही किया होगा। अब इसका भी आप देखो कितनी आराम से दे देते हैं। करें हिंदी के कक्षा में प्रायः हिंदी तर बच्चे जो होते हैं, हिंदी तर भाषी बच्चे होते हैं, हिंदी सीखने में अनेक कठिनाइयों का सामना करते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन का आप जवाब बहुत आसानी से कैसे लगा सकते हो, मैं ट्रिक बताता हूँ। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो उसको नकारात्मक आंसर ये देख लो पहले कि कौन कौन से नहीं हो सकते हैं, तो भैया उनको हटा दो, तीन अगर हटा दिए तो चौथा आंसर हो जाएगा।
अगर हम बात करें कि हिंदी बहुत कठिन भाषा है, नकारात्मक है, तुरंत काट दिया। हिंदी सीखने में प्रति उन अरुचि होती है, नकारात्मक है, तुरंत काट दिया। अरुचि की बात नहीं होती है भाई, किसी बच्चे में हिंदी पढ़ने के लिए रुचि नहीं होगी तो किसी में तो होगी, सभी में तो नहीं हो सकती है ना। वे मन लगाकर हिंदी नहीं पढ़ते हैं, नहीं आ गया, नकारात्मक है, काट दिया। तीनों विकल्प कट गए, हमें चौथा पढ़ना ही नहीं है और गोला भर देना है अपनी आंसर की में, ठीक है। प्रायः हिंदी पढ़ लेते हैं, प्रायः हिंदी और उनकी मातृभाषा की संरचना में अंतर होता है, बिल्कुल होता है सर, ठीक है ना। हिंदी तरभाषी में, इंग्लिश तरभाषी में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होती है, याद रखिए। फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, बोलना कौशल में महत्वपूर्ण है। बोलना कौशल में महत्वपूर्ण है। मधुरवाणी, संदर्भ एवं स्थिति के अनुसार अपनी बात कहना, स्पष्ट एवं उच्चारण, आलंकारिक भाषा का प्रयोग। बोलना कौशल कैसा है? बोलना कौशल कैसा है सर? आलंकारिक भाषा का प्रयोग क्यों करेंगे? हमें इतना थोड़ी ना जो है कठिनाई लानी है बोलने में। स्पष्ट एवं शुद्ध उच्चारण हो सकता है, लेकिन क्या है कि बोलना कौशल तो है, संदर्भ एवं स्थिति के अनुसार अपनी बात को कह सकना, यही हमारा है मौखिक अभिव्यक्ति और यही है हमारा बोलना एक कौशल महत्वपूर्ण है, कौशल है ना। नेक्स्ट क्या है आपका, एक समावेशी कक्षा में कौन सा अधिक भाषा, कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है? नकारात्मक की बात करिए, प्रतिकूल की बात करिए, देखते हैं भैया कौन सा है। व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषिक विकास शीघ्रता से होता है। बच्चे परिवेश से प्राप्त भाषा को ग्रहण करते हुए भाषा का प्रयोग का नियम बना सकते हैं। भाषा परिवेश से रहकर अर्जित की जा, जा सकती है। प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में सहायक होता है। मैंने एक क्वेश्चन बताया था आपको, हमने कहा था नहीं है पूछे, प्रतिकूल है पूछे, तो हमने कहा आंसर क्या लगाना है, कंठस्थ करना, ये देखना है, रटना, नियम सिखाना, परिभाषा देना। तो मैंने कहा आंसर वही लगाना है, नियम नहीं सिखाने हैं आपको, कहीं ना कहीं वातावरण के हिसाब से ही पढ़ाना है, ठीक है ना। याद रखिएगा फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। प्रतिकूल की बात करिए, ठीक है, अनुकूल की बात करता तो हमारे आंसर तीनों सही हो जाते हैं। कहानी सुनाना, कहानी सुनाना, अगर कोई बच्चा को कहानी सुनाते हो या फिर कोई भी माताएं बहनें सुनाती हैं, ठीक है ना, दादा दादी हम लोग बचपन से नाना नानी के पास रहे या दादा दादी के पास रहे, वहाँ से कहानी सुनते आए, तो क्या होता है इसमें, इससे क्या फ़ायदा है? बच्चों की कल्पना शक्ति एवं चिंतन शक्ति का विकास होता है, बच्चे प्रसन्न होते हैं, प्रसन्न होने की कोई बात नहीं, ठीक है। बच्चे कक्षा में एकाग्रचित होकर शांत बैठते हैं, शांत होने की कोई बात ही नहीं है कि कोई बच्चा को यहाँ पर बोरिंग भी लग सकता है, इसलिए यहाँ पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं। हमें सबसे बेस्ट आंसर लगाना है। बच्चे अनुशासित रहते हैं, ऐसा कोई भी जरूरी नहीं है, अनुशासित आपके नियमों पर, आपके अनुशासन शिक्षण विधि पर प्रयोग होगा। लेकिन हमें कहानी की बात करिए तो कहानी में कल्पना शक्ति, तार्किक शक्ति, चिंतन शक्ति का विकास होता है बच्चों में, ठीक है ना। जानने की बड़ी ही जिज्ञासा प्रबल होती है कि अब क्या हुआ आगे, तो एक राजा था फिर वो खत्म हो गया, तो फिर उसकी रानी की शादी कैसे हुई, ठीक है ना। याद रखिएगा तार्किक चिंतन होता है, क्लियर, दिमाग में आपको रखना है।
ललक होती है उसको कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बच्चों के लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि बेहतर हो सकती है? हमें बोला है लेखन कौशल का मूल्यांकन करना है। हमने जो लिखित रूप में अभिव्यक्ति को दर्शाया है, प्रश्नों का उत्तर लिखा है, उसका यहाँ पर बेहतर आपको बताना है। सुंदर लेख का अभ्यास, अपने अनुभव को लिखना, श्रुत लेख या फिर पाठ आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखना। बोले कि सुंदर लेख का अभ्यास, अपने अनुभव को लिखना। मैंने कहा लेखन, लेखन क्या होता है? लेखन कौशल वो होता है कहीं ना कहीं अपने अनुभव को अगर लिखाया जाएगा बच्चों से तो वो कहीं ना कहीं उनकी कौशलता में बहुत ज़्यादा सुधार होगा, बहुत ज़्यादा उनका मूल्यांकन करने में आसानी होगी, ठीक है ना। अपने अनुभव को अगर कहें कि बच्चे अपने अनुभव को लिखें तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से रुचि लेके लिखेंगे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Two is right answer. Next क्या है? एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती है। एक भाषा शिक्षक के रूप में आप गए हुए हो किसी विद्यालय में और चुनौती क्या है आपके लिए, ये आपको बताना है। नेक्स्ट है, बहुभाषिक कक्षा के शिक्षण के लिए उचित रणनीति तय करना। बहुत रणनीति नहीं बनानी है भाई मेरे। बच्चों को भाषा सिखाने के महत्व से परिचित कराना, बच्चों की भाषा को संचार साधनों के प्रभाव से मुक्त रखना, या फिर भाषा संसाधनों का अभाव है। बताओ क्या हो जाएगा, बेस्ट आंसर बताना है। जी हाँ, हाँ, जो मैंने अभी बात कही थी रणनीति नहीं बनानी है, लेकिन आंसर क्या होगा, ये आंसर यही हो जाएगा। क्यों हो जाएगा अब मैं समझाता हूँ। मैंने थोड़ा ये देखा कि नहीं है पूछा है या है पूछा है, लेकिन इसमें पूछा है सकारात्मक दृष्टि से बताना है। देखिएगा क्या हो जाएगा कि एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती क्या है। सबसे बड़ी चुनौती वो होती है कि भाषाई क्षेत्र से आए आए जो अध्यापक होते हैं वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम से क्रिएट क्रिएट होते हैं, ठीक है ना। किसी भी गांव में तबादला हो जाता है, कहाँ कहाँ से प्रॉब्लम आता है एक भा, भाषिक क्षेत्र से। लेकिन यहाँ पर आंसर की बात करें तो दूसरे प्रश्न की बात कर रहा है, बहुभाषिक कक्षा के शिक्षण के लिए उचित रणनीतियाँ तय करना। बिल्कुल सही है, यही चुनौतियां हैं। अगर हम बात करें कि बच्चों को भाषा सीखने में महत्व से परिचित कराना, ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। बच्चों की भाषा का संचार साधन का कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है, प्राथमिक स्तर में ये सब नहीं होता है। भाषा संसाधनों का अभाव हम नहीं कह सकते, क्योंकि कहीं ना कहीं ये चीज़ें बिल्कुल नकारात्मक दृष्टि की तरफ संकेत करती हैं। तो आपको पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है उचित रणनीति, किसके लिए? बहुभाषिक भाषा के शिक्षण के लिए, जो हम शिक्षण बच्चों को दे रहे हैं। भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। साध्य है, साधन है, एकमात्र संसाधन है, आवश्यक है। एक पुस्तक का क्या मतलब होता है? देखिएगा मैं, मेरे भाई, यहाँ पर अगर जब भी हम बात करते हैं शिक्षक को विद्यालय का ज्ञान देने के अनुसार विद्यालय से बाहरी वातावरण से भी ज्ञान देना चाहिए। बच्चा समाज में रहकर अंतःक्रिया दूसरे के साथ करके सीखता है, तो पाठ्यपुस्तक तो हमारा पूर्ण स्रोत नहीं है कि बच्चे उनसे सीखा जा सकता है। तो क्या कहा गया है कि भाषा शिक्षण में केवल किताबें, पाठ्यपुस्तक केवल एक क्या है, साधन है। इनका यूज़ करना है तो करिए, तब भी विकास होगा, और अगर कर लिया अच्छी तरीके से वो बच्चे के आईक्यू के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है ना।
यही है आपका इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्या है? गृह कार्य के बारे में कौन सा कथन उचित है? गृह कार्य देना अति आवश्यक है। गृह कार्य अभिभावकों को व्यस्त रखने का उत्तम उत्तम साधन है। दोनों कथन गलत गलत हो गए। नेक्स्ट है, गृह कार्य कक्षा में किए गए कार्यों का अभ्यास मात्र है। बच्चों की क्षमताओं स्तर के अनुसार गृह कार्य दिया जाना चाहिए। यह बहुत बेस्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर आपका थ्री इज़ राइट आंसर. जो भी बहन, जो भी भाई हमारा जुड़ा हुआ है, उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है, बिहार से जुड़ा हुआ है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ से जुड़ा हुआ है, बहुत सारे बच्चे तमिलनाडु से भी जुड़े हुए हैं, गुजरात और रीट की परीक्षा राजस्थान वाले भी है, उत्तराखंड वाले हैं, कहाँ कहाँ से कोई भी बहन, कोई भी भाई है, मुझे कमेंट करें। सभी का प्यार, आप सभी के साथ बहुत सारी मस्ती करनी है, ठीक है ना? ठीक है, कुछ को तो मैं बुलाऊंगा घर पे अपने, कुछ कुछ के मैं यहाँ जाऊँगा, लेकिन सबसे पहले आपको फेमस करना है, ठीक है? याद रखिए, तार ठोक के यहाँ पर अपना परिवार हमेशा टूटना नहीं चाहिए। सब्सक्राइब कर लें बेहतर स्टडी प्लान के लिए, हमारे दिल से आप जुड़े हुए हो। बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है मंदिरा। मंदिरा का मतलब है एक नाम है बच्ची का। मंदिरा पहली कक्षा में पढ़ती है। ये कुछ क्वेश्चन पिछली परीक्षाओं में आए हुए क्वेश्चन हैं, हमेशा नाम चेंज होते हैं, थोड़ा सा स्टेटस चेंज हो जाता है, लेकिन तरीका वही रहता है। मंदिरा पहली कक्षा में पढ़ती है और वह मुझे आम, मतलब और वह क्या कहती है, सुनना, मुझे आम बहुत अच्छा लगता है, मैं थक गई हूँ, ऐसे वाक्य प्रयोग कर लेती है मंदिरा। मतलब मुझे आम बहुत अच्छा लगता है, मैं थक गई हूँ आदि प्रयोग कर लेता है, कर लेती है, ठीक है ना। तो वो है लिंग वचन क्रिया आदि की दृष्टि से सर्वनाम का प्रयोग करना चाहती है, केवल सर्वनाम का ही प्रयोग करना जानती है, केवल लिंग की दृष्टि से ही सर्वनाम का समुचित प्रयोग करती है, केवल मैं वाले वाक्य को बोल सकती है। एक चीज़ याद गौर करो कि मुझे आम बहुत अच्छा लगता है, अच्छा लगता है और बोला है मैं थक गई हूँ, अच्छा लगता है, आम अच्छा लगती है तो नहीं कहा उसने, तो यानी उसको बोला, उसको कहीं ना कहीं लिंग का भी ज्ञान है, ठीक है। तो आम कहा है उसने, मुझे आम बहुत अच्छा लगता है, और एक चीज़ बोला है उसने, ये नहीं कहा है कि मैं आम बहुत अच्छा लगता है, इसलिए उसने यूज़ किया है मुझे, यानी कहीं ना कहीं सर्वनाम की बात करी है, इसलिए सर्वनाम का भी ज्ञान है, लिंग का भी ज्ञान है। लिंग का अगर आपको डाउट लगता है तो यहाँ से भी चेक कर सकते हो। मैं थक गया हूँ, ऐसा तो है नहीं मैं थक गई हूँ, क्योंकि मंदिरा एक क्या है, लड़की है सर, ठीक है। तो यार याद रखो कि गई है, यहाँ स्त्रीलिंग की बात करी है, यहाँ पुल्लिंग की बात करी है आम के लिए, यहाँ पर मैं की बात करी है, यहाँ मुझे की बात करी, और यहाँ पर आपको सर्वनाम और लिंग की तो बात हो गई। क्रिया के आधार पर भी आप देख सकते हो क्या बिल्कुल तरीके से पूरी तरीके से है। तो लिंग वचन क्रिया आदि की दृष्टि से सर्वनाम का प्रयोग करना जानती है, हम कंडीशन नहीं लगा सकते केवल केवल, इसलिए यहाँ पर कट गए। भाषा, भाषा क्या है? भाषा नियमों की जानकारी से निखरती है, भाषा विद्यालय में ही सीखी जाती है, गलत है पूरा, बाहर से भी सीख सकते हैं, ठीक है ना। बच्चा पैदा होता है ज़मीन पर, तुरंत ही सीखने के लिए छः महीने के बाद हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है, उसका मानसिक विकास हो जाता है। स्टार्टिंग में तो स्कूल नहीं जाता है। एक नियमबद्ध व्यवस्था है, सदैव व्याकरण के अनुकरण जो है नियमों का ही अनुकरण करती है। मैंने कहा नियम की बात आए तुरंत काटो, एक नियमबद्ध विशेषता व्यवस्था है, एक नियम से चलती है, रूल से चलती है, स्टेप बाय स्टेप, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाए, थ्री इज राइट आंसर.
भाषा की पाठ्यपुस्तक का निर्माण करते समय सबसे कम महत्वपूर्ण, बोला है सबसे कम इंपॉर्टेंट क्या है? भाषा की विभिन्न छटाएं, अभ्यास में वैविध्य, पाठों की संख्या, विषय वस्तु में वैविध्य यानी अलगाव। तो यार सभी आंसर सही है, लेकिन हमें कहीं ना कहीं परिभाषा नहीं होनी चाहिए, सूत्र का ज़्यादा प्रयोग नहीं होना चाहिए, पाठों की संख्या हो जाएगा क्योंकि हमें लिखा है सबसे कम बताना था महत्वपूर्ण बिंदु। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट हो जाएगा। भाषा से अधिक भाषा का प्रयोग, एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग क्या कैसा होगा? किसी भी एक भाषा में निपुणता में बाधक होगा, कक्षाई जटिलता को बढ़ाता है, शिक्षकों को गहन समस्या देता है, या फिर संज्ञानात्मक विकास में सहायक होता है। जब भी हमारी बात आते है कि एक से अधिक अगर कोई भाषा शिक्षक जानता है या कोई बच्चे जानते हैं तो हमेशा वो सकारात्मक होता है, संज्ञानात्मक विकास के सहायक होता है। अगर किस, किसी भी बच्चे को ज़्यादा भाषाओं के यूज़ आता है तो वो क्या कर रहे हैं, अध्यापक क्या करेगा कि उस बच्चे को या उन बच्चों को आपस में सीखने के बहुत सारे अवसर देगा कि कहीं ना कहीं ग्रुपिंग में आप उन सभी को सिखा सकते हो। तो उसको एक यूज़, एक रूल्स के तरीके से, नियम के तरीके से वो बहुत अच्छी तरीके से अगर अच्छा शिक्षक है या शिक्षिका है यूज़ कर लेगा, पूरी तरीके से यूज़ कर लेगा। क्या होगा, डेवलपमेंट से आपका रिलेट करेगा, सकारात्मक में आएगा अगर एक से अधिक कोई भी भाषा का प्रयोग करना जानता है, चाहे शिक्षक जाने चाहे विद्यार्थी जाने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भाषा अर्जन में, भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, ये बताना है। सांस्कृतिक विभिन्नता भाषा अर्जन और भाषा अधिगम को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारक है। भाषा अर्जन का मतलब होता है मैंने अर्जित किया, भाषा अधिगम का मतलब है कि पढ़ाया। भाषा अर्जन में विभिन्न संकल्पनाएं मातृभाषा में बनती हैं, ऐसा कुछ नहीं है। भाषा अधिगम में कभी भी अनुवाद का सहारा नहीं लिया जा सकता है, नहीं लिया जा सकता है। हाँ लिखा है अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, तो हमारा यही हो जाएगा नकारात्मक आंसर, यानी यही होगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्यों? क्योंकि भाषा अधिगम में कभी भी अनुवाद का सहारा नहीं लिया जाता है। बिल्कुल लिया जाता है, क्यों नहीं लिया जाता है? जब हम अनुवाद की दृष्टि से ही अगर हम देखें, वाक्यों का प्रयोग नहीं करेंगे तो फिर भाई भाषा का लैंग्वेज को हम कैसे डेवलपमेंट करेंगे, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर आप क्या हो जाएगा, three is right answer. Next है कि एक बहुभाषिक कक्षा में आप किस समय किसे सबसे कम महत्व देंगे। देखो इस टाइप के वर्ड आते हैं, हमेशा सबसे कम की बात कर रहा है, यानी सबसे ज़्यादा के तीन आंसर आपको निकाल देने हैं, सबसे कम वाला आपको ले लेना है। कह रहा है बच्चों को सिखाना कि दो भाषाओं के मध्य विद्यमान समानता व अंतर का विश्लेषण कैसे किया जाता है। विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य, कक्षा में विभिन्न प्रकार की सामग्री से समृद्ध वातावरण, कक्षा के बहुभाषिक और बहुसांस्कृतिक संदर्भों के प्रति संवेदनशीलता। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आपको यहाँ पर बताने में बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से देखना भी होगा, ठीक है। क्या हो जाएगा राइट आंसर आपको बताना होगा। थोड़ा सा समय आपको दे देता हूँ मैं कि आपका यहाँ पर समय भी ले लो आप और अच्छे तरीके से आप इनको लगा भी लो। बताओ, एक बहुभाषिक शिक्षक में, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है।
तो यहाँ पर अगर हम बात करें, क्या बात करें कि विभिन्न प्रकार का बाल साहित्य बच्चे यहाँ पर लगा रहे होंगे। क्या लगा रहे होंगे? विभिन्न प्रकार का बाल साहित्य लगा रहे होंगे, ठीक है, ठीक है ना, यही तो लगा रहे होंगे। तो याद रखिएगा बिल्कुल गलत लगा रहे हैं। यहाँ पर अगर हम देंगे, देखेंगे, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर। बच्चों को सिखाना कि दो भाषा के मध्य विद्यमान समानता व अंतर का विश्लेषण कैसे किया जाता है। याद रखिए यही क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यही क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब बच्चे कहेंगे कि क्यों हो जाएगा ये भी हमें बताओ, ठीक है, क्यों हो जाएगा ये भी हमें बताओ। एक बहुभाषिक कक्षा में विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य, समृद्ध वातावरण एवं आदि महत्वपूर्ण आयाम हैं, जो कि दो भाषाओं के मध्य अंतर एवं समानता का विश्लेषण अधिक महत्वपूर्ण नहीं है। क्या है कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या होता है कि विभिन्न प्रकार के बाल साहित्य जरूरी होने चाहिए, क्योंकि हम प्राइमरी लेवल की बात करते हैं। कक्षा में सामग्री का एवं वातावरण का भी होना चाहिए, और बहुभाषिक और बहुसांस्कृतिक से मैंने बताया कि अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में डेवलपमेंट की बात होती है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तकों में किस तरह का रचनाओं को स्थान दिया जाना चाहिए। प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तकों में किस प्रकार की रचनाओं को स्थान दिया जाना चाहिए, केवल कहानियाँ तथा कविताओं को, विदेशी साहित्य की रचनाओं को। यहाँ पर कंडीशन की बात आ रही है तो यहाँ पर नहीं लगाना है। ऐसी रचनाएं जो बच्चों के परिवेश से जुड़ी हों और उनमें भाषा अलग-अलग की यहाँ पर बात हो। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, थ्री आपका राइट हो जाएगा, सबसे बेस्ट आंसर। अगर कोई भी ट्रिक आपको लगानी है कि क्वेश्चन जो है आपको पांच क्वेश्चन लास्ट के नहीं आ रहे हैं, आपको तुक्का भी अगर लगाना है तो बड़े दिमाग से लगाना है। मैंने आपको पूरा पढ़ाया, एक बच्चे ने बहुत भंदा भद्दा कमेंट किया था कि आ, कुछ पढ़ाया नहीं, तुम पहली बार आए हो बेटा, ठीक है ना। अगर जाओगे प्लेलिस्ट पे शिक्षक भर्ती का number one best channel GURUJI WORLD, केवल आपने बनाया, मैंने नहीं बनाया सर। एक बार प्लेलिस्ट चेक करिएगा, और जीरो से लेवल शिखर तक पढ़ाया गया, ठीक है ना। लेकिन अभी भी बच्चे जो नए आ रहे हैं, याद रखिएगा मैं कम समय में बेस्ट स्कोर करने की बात करता हूँ, चाहे मुझे कितनी भी मेहनत करनी पड़े। स्कोर करना है चार से पाँच में आप क्वेश्चन को यहाँ पर ट्राई करना चाहते हो कि ये एक होगा या दो होगा, तो आप क्या करोगे, सबसे बड़ा आंसर छाटोगे और सकारात्मक आंसर होना चाहिए। कैसा सकारात्मक आंसर होना चाहिए, मैं कहता हूँ दावे के साथ हंड्रेड परसेंट आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। बड़ा आंसर लिखा हो, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये कि देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीय भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। नहीं है का मतलब है हमें वही चीज हम कहते हैं कि परिभाषा, सूत्र, रचनाएं याद करना, रटना, कंठस्थ करना, ऐसे हमें आंसर ढूंढो और तुरंत आंख कर, बंद करके आंसर लगाओ। बोलने की क्षमता के अनुरूप लिखने की क्षमता का विकास, विभिन्न क्षेत्रों स्थितियों के हिंदी की विभिन्न प्रयुक्तियों का समझने की योग्यता, यानी ये दोनों सकारात्मक, ये आंसर नहीं हो सकते। हिंदी के व्याकरण नियमों को कंठस्थ करना, भाई कंठस्थ करना आ गया, आंसर मारो फटाक से, कुछ करना ही नहीं है। Option number third is right answer. Next क्या है, हिंदी भाषा का मूल्यांकन करते समय आप सबसे ज्यादा किसे महत्व देंगे? सबसे ज्यादा आपको महत्व देना है व्याकरण नियम पर। मैंने कहा नियम को लेना ही नहीं है। सीखने की क्षमता का आकलन करना, काव्य सौंदर्य निबंध लिखने की योग्यता। भाई आप ऑप्शन नंबर टू आपका राइट हो जाएगा। क्यों हो जाएगा पूछेंगे बच्चे, क्यों? क्योंकि मूल्यांकन आप कर रहे हो, आपने साल में पढ़ाया है उसका लास्ट में मूल्यांकन कर रहे हो, बच्चों की परीक्षाएं हुई उसका मूल्यांकन कर रहे हो। आप उसमें क्या चेक करोगे कि बच्चे ने कितना सीखा है, यानी और समस्या है तो उसका निदान करेंगे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, two is right answer. Next है कि निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों की भाषिक विकास में आकलन का सबसे उचित तरीका कौन सा है? भाषा के विकास करना है, भाषा की कैपेसिटी को यहाँ पर आकलित करना है। संज्ञा शब्दों के दो उदाहरण दीजिएगा, ऐसा कह सकते हो? बिल्कुल नहीं कह सकते हो। बादल, आसमान, चिड़िया, बच्चे के साथ संज्ञा शब्दों का प्रयोग करते हुए यहाँ पर कहानी लिखिएगा। संज्ञा की परिभाषा, मैंने कहा परिभाषा नहीं लेना है, कुछ भी परिभाषित का वर्ड नहीं लेना है, उदाहरण की वर्ड नहीं लेना है, ये सभी नकारात्मक होते हैं। आंसर क्या होगा? देखिएगा बड़ा आंसर है, ट्रिक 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 भी आपकी काम करेगी, लेकिन यहाँ पर ट्रिक लगाने की कोई जरूरत ही नहीं है, आप लगा सकते हो। बादल, आसमान, चिड़िया, बच्चे के साथ संज्ञा शब्दों का प्रयोग, ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, two is right answer. Next क्या है सर? नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट अगर बात करते हैं बच्चों की मौखिक अभिव्यक्ति का विकास करने के लिए सबसे कम प्रभावी तरीका कौन सा है? मौखिक व्यक्ति अभिव्यक्ति, अपने विचार, अपनी तर्क, अपनी जो है ख्याल किसी दूसरे को प्रेषित करना है, तो सबसे प्रभावी तरीका कौन सा होगा? संवाद अदायगी, व्याकरण। मैंने कहा व्याकरण का अभ्यास करना ही नहीं, नियम को लेना ही नहीं, अपने अनुभव को वर्णन करना, ये अच्छा क्वेश्चन है। बातचीत करना, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। लेकिन अब हमें क्या है, सबसे बेस्ट तरीका बताना है। तो यार सबसे बेस्ट तरीका अपने मौखिक अभिव्यक्ति को क्या है, हमारा आयोग ने जो क्वेश्चन का आंसर मारा था संवाद अदायगी, ठीक है। वैसे मेरे हिसाब से जो आंसर होना चाहिए था वो होना चाहिए ऑप्शन नंबर थ्री, लेकिन ये आयोग ने पिछली बार माना नहीं था। अब हम बताओ क्या करें, परेशान हो जाता है बंदा, ठीक है। संवाद अदायगी, वैसे क्वेश्चन का आंसर तो सही है, लेकिन हमारा ये आंसर रहता है कि सबसे बेस्ट आंसर जो बच्चे में अगर देखा जाए कि अगर अनु, अपने अनुभव लिखोगे तो कहीं ना कहीं अपने अनुभव, अपने विचारों को बच्चों को वरीयता दोगे, बच्चों के विचारों को सबसे ऊपर रखोगे, सर्वोपरि रखोगे तो सबसे बेस्ट है। क्या कहते हैं आप? आप भी यहाँ पर अपना कमेंट करें। भाषा सीखने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? समृद्ध भाषिक वातावरण, भाषा के व्याकरण नियम। तुरंत काटो भैया, तुरंत काटो, क्योंकि ये नकारात्मक आंसर है। पाठ पर आधारित प्रश्नोत्तर क्या हल कराओगे भैया? भाषा की पाठ्य पुस्तक इंपॉर्टेंट नहीं है सर, भाषिक वातावरण इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हमें यह नहीं देखना है कि चैप्टर कितने हैं, रटना नहीं है, कंठस्थ नहीं करना, व्याकरण नहीं सीखना, परिभाषा नहीं देना, परिभाषित नहीं करना, ठीक है, उदाहरण नहीं देना। यार बहुत इंपॉर्टेंट कुछ वर्ड हैं, कुछ ही परिभाषाएं हैं, कुछ ही मतलब चुनिंदा वर्ड मैंने छांटे हैं जो आपके डायरेक्ट आंसर होते हैं। दृष्टिबाधित बच्चा अगर कोई भी पढ़ने आता है, कोई भी शिक्षिका, कोई भी बहन हमारी जाती है पढ़ने के लिए, पढ़ाने के लिए, और वहाँ पर आ जाता है एक दृष्टिबाधित बच्चा, उसको पढ़ाना है आपको भाषा, अधिक से अधिक मौखिक भाषा का प्रयोग करना चाहिए, उन्हें कक्षा में अलग बैठा देना चाहिए। सबसे पहले हमें नकारात्मक आंसर काटने हैं। देखिए हमें आंसर, हमें पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, आंसर हमारा लग जाएगा। उन्हें अलग बैठाने की बात नहीं होनी चाहिए, कट गया। उन्हें विभिन्न भाषिक गतिविधियों में शामिल नहीं करना चाहिए, नकारात्मक है, कट गया। कम पाठ वाली पुस्तक, कम की बात कराए, कंडीशन की बात कराए, कट काट दिया।
आंसर क्या हो गया? फर्स्ट हो गया। पढ़ा भी नहीं फिर भी हो गया। कैसे? अधिक से अधिक मौखिक भाषा का प्रयोग करना चाहिए। भैया जिसको दिखता नहीं है, दृष्टिबाधित बच्चा है, कतई नहीं दिख रहा है उसको, तो वो कैसा हो जाएगा? उसको हम बोल बोल कर अधिक अधिक बोलेंगे, यानी बहुत ज़्यादा बोलेंगे, मौखिक भाषा का प्रयोग करेंगे, सिखाएंगे कि बच्चा ये हो सकता है, वो कॉपी में नहीं देख सकता। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। बहुभाषिकता, बहुभाषिकता क्या है? भाषा सिखाने में बहुत बड़ी बाधा है। मैंने आपको बताया भाषा सीखने में बहुत बड़ी बाधा हो सकती, क्या नहीं हो सकती? मैंने आपको ये भी बताया था ऊपर वाले क्वेश्चन में कि बहुभाषी शिक्षक को हम कैसे लेंगे। संज्ञानात्मक विकास में, डेवलपमेंट में हमें नकारात्मक आंसर नहीं लेना है, सकारात्मक ढूंढना है। भाषाई समृद्धि में खतरे में डालती है, दोनों गलत है। सीखने में बाधा उत्पन्न करती है, दोनों गलत है, नकारात्मक है। आंसर हो गया हमारा फोर्थ इज राइट आंसर. आपको ये बताना है कि हमारे पांच गलत हुए हैं, हमारे चार गलत हुए हैं, हमारे सात गलत हुए हैं, बताएं कितने हुए। ठीक है, एक आपने निवेदन है मेरा, आपसे निवेदन है कि हर बहन हर भाई स्टेट का सपोर्ट करेगा, जिससे हमें बहुत जल्दी आपसे मिलने का मौका मिले। एक बार आप यहाँ पर हमें बताएं कि आप किस स्टेट से हैं। बड़ा हृदय बहुत अच्छा लगता है जब आपके कमेंट पढ़ता हूँ। कमेंट यार ये मत सोचा करो कि मैं कमेंट का जवाब नहीं देता हूँ, हर बच्चे का कमेंट पढ़ता हूँ यार, हर बच्चे का नाम याद है। जय हिंद, वंदे मातरम। यूं ही मुस्कुराते रहिए। नेक्स्ट वीडियो बहुत तेज़ी से आ रही है। जिंदाबाद, ज़बरदस्त, वंदे मातरम।